तो दोस्तों, आज हम Rajasthan CET twelfth level एवं ग्रेजुएशन लेवल दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करेंगे और ये सभी प्रश्न किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं, इसलिए वीडियो में आप अंत तक जरूर बने रहे। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपका पहला सवाल है, तो बेवाण है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये प्रश्न बहुत बार एग्जाम पूछा गया है कि बेवाण है या बेवाण क्या है। तो बेवाण एक लकड़ी के बने देव विमान है, जिसे क्या कहते हैं, बेवाण। तो दोस्तों आपको 25 प्रश्न दिए जाएंगे, जिसमें से आपने कितने प्रश्न सही किए हैं वो मैं लास्ट में कमेंट में जरूर बताइए, जिससे कि आपकी प्रिपरेशन होती रहेगी। तो अगला प्रश्न देखते हैं। अगला सवाल है कि कावड़ कला किस वस्तु से संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसे भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम पूछे गए हैं, इसलिए इस प्रश्न को भी आपको रट लेना है कि कावड़ कला किस वस्तु से संबंधित है। तो ये संबंधित है लकड़ी से। अगला सवाल है कि श्री श्री देवीलाल समर निम्नलिखित में से किस हस्तशिल्प से संबंधित हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या प्रश्न है कि श्री देवीलाल समर निम्नलिखित में से किस हस्तशिल्प से संबंधित हैं? तो ये संबंधित हैं कठपुतली कला से। अगला सवाल है कि Rajasthan के संदर्भ में पचवेदा क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम पूछा गया है, इसलिए इस प्रश्न को भी आपको रट लेना है कि Rajasthan के संदर्भ में पचवेदा क्या है। तो पचवेदा मोटी सूती साल होती है, जिसे क्या कहते हैं, पचवेदा। अगला सवाल है कि नागौर का बू गांव किस कलात्मक कार्य के लिए प्रसिद्ध है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्या प्रश्न है कि नागौर का बू गांव जो है वह किस कलात्मक कार्य के लिए प्रसिद्ध है? तो ये प्रसिद्ध है कच्ची मिट्टी के खिलौने के लिए। अगला सवाल है कि Rajasthan का कौन सा स्थान टाई एंड डाई की कला के लिए प्रसिद्ध है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये प्रश्न बहुत बार एग्जाम पूछा गया है, इसलिए इस प्रश्न को भी आप, आपको रट लेना है कि Rajasthan का कौन सा स्थान जो है वो टाई एंड डाई की कला के लिए प्रसिद्ध है। तो वह स्थान है जोधपुर, जो टाई एंड डाई की कला के लिए प्रसिद्ध है। अगला सवाल है कि चूरामन, कालू कुमार, कृपाल सिंह शेखावत Rajasthan की निम्न लोक कलाओं में से किससे संबंधित हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्या प्रश्न है कि चूरामन, कालू कुमार और कृपाल सिंह शेखावत ये तीनों जो हैं वो Rajasthan की किस लोक कलाओं में से किससे संबंधित है? निम्न में से लोक कलाओं में से किससे संबंधित है वो आपको बताना है। तो ये संबंधित है ब्लू पॉटरी से, ठीक है, ब्लू पॉटरी से संबंधित है कौन कौन? चूरामन, कालू कुमार और कृपाल सिंह शेखावत। अगला सवाल है कि Rajasthan में ऊनी कंबल एवं नमदे बनाने का प्रमुख केंद्र है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या प्रश्न है कि ऊनी कंबल एवं नमदे बनाने का प्रमुख केंद्र है, तो कहाँ पर है? तो इसका जो प्रमुख केंद्र है वह है बीकानेर में।
अगला सवाल है कि Rajasthan में मोलेला किसके लिए जाना जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसे भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम पूछे गए हैं, इसलिए इस प्रश्न को भी आपको रट लेना है कि Rajasthan में मोलेला किसके लिए जाना जाता है। तो मोलेला जाना जाता है चमड़े के, सॉरी, टेराकोटा कार्य के लिए, ठीक है, टेराकोटा कार्य के लिए जाना जाता है कौन? मोलेला। अगला सवाल है कि Rajasthan में कोफ्तगिरी के काम के लिए कौन से जिले हैं जो प्रसिद्ध हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम पूछा गया है कि कोफ्तगिरी के काम के लिए कौन से जिले हैं जो प्रसिद्ध हैं? तो ये प्रसिद्ध हैं जयपुर और अलवर। अगला सवाल है कि कठपुतली Rajasthan के निम्नलिखित में से किस समुदाय से संबंधित हैं? तो कठपुतली जो हैं ये संबंधित हैं भट्ट से, ठीक है, भट्ट समुदाय से संबंधित है क्या? कठपुतली। अगला सवाल है कि Rajasthan की फड़ पेंटिंग पार फड़ पेंटिंग पारंपरिक रूप से खालिस्तान पर की जाती है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो ऐसे भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम पूछे गए हैं, इसलिए इस प्रश्न को भी आपको रट लेना है कि फड़ पेंटिंग जो है वो पारंपरिक रूप से खालिस्तान पर की जाती है। तो किस पर की जाती है? तो फड़ पेंटिंग जो है वो की जाती है कपड़े पर। अगला सवाल है कि Rajasthan का पन्ना शहर किस शहर को कहा जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और ये आज की क्लास का very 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 most important question है, इसलिए इस प्रश्न को आपको रट लेना है क्योंकि ये प्रश्न बहुत बार एग्जाम में रिपीट भी हो चुका है। क्या प्रश्न है कि Rajasthan का पन्ना शहर किस शहर को कहते हैं? तो पन्ना शहर जो कहते हैं वो कहते हैं जयपुर को। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन काष्ठ कला के लिए, काष्ठ कला के प्रसिद्ध कलाकार हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। क्या प्रश्न है कि काष्ठ कला के प्रसिद्ध कलाकार हैं कौन है? तो वह है प्रभात जी सुतार, जो काष्ठ कला के प्रसिद्ध कलाकार हैं। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र टेराकोटा कलाकृतियों के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। क्या प्रश्न है कि कौन सा क्षेत्र जो है वह टेराकोटा कलाकृतियों के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो वह क्षेत्र है भूतला क्षेत्र। अगला सवाल है कि सरदार कुदरत सिंह निम्नलिखित में से किस लोक कला के प्रमुख कलाकार थे? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसे भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम पूछे गए हैं, इसलिए इस प्रश्न को भी आपको रट लेना है। क्या प्रश्न है कि सरदार कुदरत सिंह निम्नलिखित में से किस लोक कला के प्रमुख कलाकार थे? तो ये प्रमुख कलाकार थे मीनाकारी कला के। अगला सवाल है कि चंदू जी का गढ़ा तथा बोडीगामा स्थान किसके लिए विख्यात हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और ये प्रश्न दूसरी बार रिपीट हो चुका है, इसलिए इस प्रश्न को आपको रट लेना है। और ये प्रश्न एग्जाम में बहुत बार रिपीट हो चुका है और मैंने भी अपनी क्लास में पहले भी बताया था कि चंदू जी का गढ़ा तथा बोडीगामा स्थान किसके लिए विख्यात है, तो आपको याद होगा। तो ये विख्यात हैं तीर कमान निर्माण के लिए।
अगला सवाल है कि Rajasthan राज्य में मसूरिया साड़ी के लिए प्रसिद्ध स्थान है। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम पूछा गया है, इसलिए इस प्रश्न को भी आपको रट लेना है कि मसूरिया साड़ी के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन सा है। तो वह स्थान है मांगलोर। ठीक है, मांगलोर जो है वो मसूरिया साड़ी के लिए प्रसिद्ध स्थान है। अगला सवाल है कि बांधो और रंगों कला के लिए Rajasthan में कौन सा स्थान है जो प्रसिद्ध है? मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। क्या प्रश्न है कि बांधो और रंगों कला के लिए कौन सा स्थान है जो प्रसिद्ध है? तो वह स्थान है जयपुर। ठीक है, जयपुर जो है वो बांधो और रंगों कला के लिए प्रसिद्ध हैं। अगला सवाल है कि जयपुर में मीनाकारी की कला किस शासक के समय में आई थी? तो मीनाकारी की जो कला है वो आई थी मानसिंह प्रथम के शासनकाल में। अगला सवाल है कि Rajasthan के किस क्षेत्र में पंडारी मोदक प्रसिद्ध हैं? मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो किस क्षेत्र में पंडारी मोदक है जो प्रसिद्ध है वो आपको बताना है। तो ये प्रसिद्ध है बीकानेर क्षेत्र में। अगला सवाल है कि Rajasthan का कौन सा क्षेत्र थेवा कला के लिए विख्यात है? मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो थेवा कला के लिए विख्यात है कौन सा क्षेत्र वो आपको बताना है। तो वह क्षेत्र है प्रतापगढ़। ठीक है, प्रतापगढ़ जो है वो थेवा कला के लिए प्रसिद्ध हैं या विख्यात हैं। अगला सवाल है और ये तेईसवां सवाल है कि पद्मश्री सम्मान 2020 प्राप्त करने वाले Rajasthan के मुन्ना मास्टर का संबंध किस क्षेत्र से है? मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसे भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछे भी जाते हैं, इसलिए इस प्रश्न को भी आपको रट लेना है कि पद्मश्री सम्मान 2020 प्राप्त करने वाले Rajasthan के मुन्ना मास्टर का संबंध किस क्षेत्र से है? तो उनका संबंध था कला से। अगला सवाल है कि Rajasthan में तिलपट्टी के लिए यह स्थान जाना जाता है। कौन सा स्थान है जो तिलपट्टी के लिए जाना जाता है वो आपको बताना है। तो वह स्थान है ब्यावर। ठीक है, ब्यावर वह स्थान है जो तिलपट्टी के लिए जाना जाता है। अगला सवाल है और आज का अंतिम सवाल है कि Rajasthan का कौन सा शहर विश्व में रत्न बाजार के लिए प्रसिद्ध है या विख्यात है? मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये प्रश्न बहुत बार एग्जाम पूछा भी गया है, इसलिए इस प्रश्न को आपको रट लेना है। क्या प्रश्न है कि Rajasthan का कौन सा शहर है जो विश्व में रत्न बाजार के लिए प्रसिद्ध है? तो वह शहर कौन सा है? तो वह शहर है जयपुर, जो रत्न बाजार के लिए प्रसिद्ध हैं। तो दोस्तों आपको 25 प्रश्न दिए थे, जिसमें से आपने कितने प्रश्न सही किए हैं वो हमें जल्दी से जल्दी कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आपके लिए वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल साबित हुआ तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद।